हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका न्यू सोशल के यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करेंगे जैतून तेल जैतून तेल को ऑलिव ऑईल भी कहा जाता है ऑलिव ऑईल को ही हिंदी में जैतून का तेल कहा जाता है इसके फायदे हमें कई परिशानियों को तूर करने में मदद करते हैं जैतून के पेचातर मती शेत्रिये प्रदेशों में पाए जाते हैं लेकिन अब इसके औस दिये क्योंकि बजार में कम गुन बत्तावाले जेतुन के तेल भी खुब बिकते हैं सबसे अच्छा औलिव उसी माना जाता है जो कोल फ्रेस्ट होता है इसमें अच्छा स्वाद और गंद मौझूद होता है कि इसका इसका स्वास्तिते हैं कि वेश्ता के लिए ऑलिए औरियू के फ़स्ट वजन गठाने में ऑलिव ऑईल का महतपूर योगदान है ऑलिव ऑईल में मोजू स्वस मोनो सिचुरेटेट फैट पेट की चरवी और वजन को कम करने में महतपूर भूमी का निभाता है गिती सही मात्रा में इसका उप्योग किया जाए तो आप अपना वजन असानी से कम कर सकते हैं मोटापे से बचने के लिए आपको रोजाना एक से दो चमच ऑलिव ऑईल का प्रतिक सुभे स्रेवन करना चाहिए और दूसरा सूजन के लिए ऑलिव ऑईल में सूजन को कम करने के लिए गुन भी मौजूद होते हैं विशेश रूप से लंबे समय से चले आ रही सूजन को कम करने में इसकी महतपूर भूमी का है इसके अलावा कैंसर, अलजाइमर, हृद्य रोग, मदुमे और गटिया जैसे विवाली को भी दूर करने में इसका फाइदा है तीसरा बालों के लिए जैथून के तेल में फैटी एसिड और कई सारे अंटी आकसिड के साथ ही विटामिन एपी भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसमें मुझूर ये सभी तत्वर, सुखे और शती ग्रस बालों के इलाज में काफी उप्योगी साबित होते हैं इससे तो मुझ वाले बालों की समस्याओं का भी उच्छी सामधान मिलता है और चौत्था फाइदा इसका ये है कि कॉलेस्ट्रॉल को कम करने में भी लाबदायक है जेतुन के तेल की सहाइता से आपका दिल मजबूत होता है और दोरा पढ़ने की संभावना में कमी आती है और इसका पाँचवा लाबदायक उपचार ये है कि जेतुन के तेल में मौजूद पॉलिफाइनर एंटी आकसिज आपके शरीर में सूजन को कम करने के साथ ही कैंसर के जौखियम को भी कम करते है इसके लिए आपको शुक जेतुन के तेल एक से दो चमच रोजाना इस्तमाल करना चाहिए तो ये थे जेतुन तेल के पाच फाइदे और इसके साथ साथ हम जेतुन के तेल के पाच नुकसान के बारे में भी बात करेंगे जेतुन के तेल से चेहरे में ब्लैक हैड पैदा होते हैं इसके इलावा कुछ लोगों में इसके इस्तमाल से अलर्जी की समस्या भी हो जाती है जेतून के तेल का अधिक से अधिक स्तमाल करने से रक्तचाप में भारी गिरावट आ जाती है जेतून के तेल की उच्छ वसा की मात्रा पाचन विकार का कारण बन सकती है दस और गेस्ट्रिक जैसी समस्याओं को पैदा कर सकती है तो दोस्तों ये थे जेतुन के तेल के फायते और नुकसान तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और आगे की अच्छी वीडियो जानने के लिए